Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं मोनिका गुली और आपके लिए Indian Gk की नेक्स्ट सीरीज लेके आई हूं। क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको ध्यान से करने हैं। ओके, आपको पता है हरियाणा के एग्जाम्स हो या रेलवे का एग्जाम्स हो या कोई भी एग्जाम हो, सभी में प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस की सीरीज है उसमें से क्वेश्चंस ज़रूर पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह बस पाँच सेकंड का टाइम मिलेगा सभी को अपना एनालिसिस करने के लिए, उतने में आपको अपना आंसर सोच लेना और एंड में सभी को स्कोर टाइप करके जाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। सिंधु नदी तंत्र की एकमात्र नदी कौन सी है जो पाकिस्तान नहीं जाती? अब जो सिंधु नदी तंत्र है ना, उसमें जितनी भी नदियां हैं ना उसकी, वो सारी की सारी पाकिस्तान जाती है सिवाय एक के। तो वो कौन सी नदी है जो भारत में ही रह जाती है? तो क्या होगा इसका आंसर बताइए। व्यास। ठीक है, व्यास नदी है एकमात्र ऐसी नदी जो पाकिस्तान नहीं जाती, भारत में ही रह जाती है। बोमडिला दर्रा कहाँ पर है? तो बताइए बोमडिला दर्रा कहाँ पर है इसमें से? सिक्किम, असम, जम्मू कश्मीर या अरुणाचल प्रदेश? जल्दी से आंसर दीजिए। चलिए आंसर मैं आपको बता रही हूँ, इसका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। बोमडिला दर्रा कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। और भी कई है अरुणाचल प्रदेश में दर्रे, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। एक तो लिखा पानी है, एक यांगयाप दर्रा है, ये दोनों ही कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। याद रखिएगा सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट और जो मैं फैक्ट्स बता रही हूँ ना साथ साथ वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चुंबी घाटी किस राज्य में है? तो चुंबी घाटी, दर्रे, ये सब पूछे जाते हैं पेपर में। ठीक है, और वैसे भी ये तो पहले के क्वेश्चंस हैं, आए हुए हैं। तो बताइए किस राज्य में है चुंबी घाटी? तो इसका आंसर क्या होगा? सिक्किम। ठीक है, चुंबी घाटी कहाँ पर है? सिक्किम राज्य में है। देखिए अगर किसी को लग रहा हो मैं आंसर देने में जल्दी कर रही हूँ, आपको टाइम नहीं मिल रहा है ऑप्शन चेक करने का, तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। जब भी क्वेश्चन आता है आप वीडियो को फटाफट से पॉज कर लीजिए और उसमें ऑप्शन चेक कर लीजिए कि आपको क्वेश्चन आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, और फिर आप सोच लीजिए और उसके बाद आप वीडियो को चला लीजिए। ठीक है, उससे आपको पता चल जाएगा और उन बच्चों का टाइम भी वेस्ट नहीं होगा जिनको ये क्वेश्चन आते हैं और उनकी फटाफट से रिवीजन भी हो जाएगी। तो किसी का टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। ठीक है, कौन सा दर्रा भारत को म्यांमार से जोड़ता है? बताइए कौन सा दर्रा भारत को म्यांमार से जोड़ता है? तो इसका आंसर होगा तुज्जू दर्रा। ठीक है, तुज्जू दर्रा भारत को म्यांमार से जोड़ता है। और ये दर्रा है कहाँ पर? तो ये दर्रा मणिपुर में है। पेपर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है तुज्जू दर्रा कहाँ पर है, तो मणिपुर में है तुज्जू दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर कौन है? अब आपको पता है वर्ल्ड्स फर्स्ट, इंडियाज फर्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जो भी पहले हुआ हो वो पेपर में अक्सर पूछा जाता है। तो भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर कौन सी है इनमें से बताइए? तो इसका आंसर होगा शालिजा धामी। शालिजा धामी भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर है। ठीक है, याद रखिएगा। और हाँ, ये जो ऑप्शन ए दे रखा है आरोही, ये देश की जो अटलांटिक महासागर पार करने वाली पहली महिला है, आरोही मुंबई से है, ये भी याद रखिएगा क्योंकि ये भी पहली महिला है, कौन सी? अटलांटिक महासागर को पार करने वाली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की अधिकतम संख्या कितनी कर दी गई? तो बताइए सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की अधिकतम संख्या अब कितनी है, यानी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ जजेस। तो इसका आंसर क्या होगा बताइए जल्दी से, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर होगा चौंतीस, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की अधिकतम संख्या अब चौंतीस हो गई है और पहले ये इकतीस थी, ठीक है, तो इकतीस से चौंतीस कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला डायनासोर म्यूजियम और जीवाश्म पार्क कहाँ है? अब जैसे कि मैंने आपको बोला था, जो भी भारत में पहला हो, संसार में पहला हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, हर पेपर के लिए। तो ये देश का पहला डायनासोर म्यूजियम और जीवाश्म पार्क है, तो कहाँ पर है ये? इसका आंसर होगा गुजरात, ठीक है, गुजरात में है देश का पहला डायनासोर म्यूजियम और जीवाश्म park. Very very important question. Next question, Bharat का पहला विदेशी पार्क कहाँ है? अब भारत का पहला विदेशी पार्क बनाया गया था, ये पिछले ही साल बनाया गया था, तो इंपॉर्टेंट है, बताइए कहाँ पर है भारत का पहला विदेशी पार्क इनमें से? तो इसका आंसर क्या होगा? मुंबई, ठीक है। भारत का पहला विदेशी पार्क कहाँ है? मुंबई में है और इसमें लगभग पंद्रह सौ के करीब जो विदेशी पक्षी आते हैं, ठीक है, निवास करते हैं। Next question, ninth question, ninth question है, आजादी के दीवाने संग्रहालय कहाँ है? तो बताइए आजादी के दीवाने संग्रहालय इनमें से कहाँ पर है? आपको पता है संग्रहालय, पुरातत्व संग्रहालय, मतलब जितने भी संग्रहालय म्यूजियम वगैरह होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, पेपर में पूछे जाते हैं। तो बताइए आजादी के दीवाने संग्रहालय कहाँ है? तो इसका आंसर क्या होगा? दिल्ली, ठीक है। आजादी के दीवाने संग्रहालय कहाँ है? दिल्ली में है। और दिल्ली में जो लाल किला है ना, ये वहां पर बनाया गया है, ठीक है। आजादी के दीवाने संग्रहालय दिल्ली के लाल किले में, ऑप्शन में दिल्ली भी आ सकता है और में भी लाल किला भी आ जाए, ठीक है, तो दोनों याद रखिएगा। एवरी वोट काउंट पुस्तक किसने लिखी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बुक पेपर में कई बार पूछ ली गई है, इसलिए मैंने इंक्लूड की है। हो सकता है फिर भी पूछ ली जाए, क्योंकि जो चीजें एक बार रिपीट होने लग जाती है ना, वो बार बार पेपर में पूछी जाती है, वो पूछ ली जाती है। तो इसका आंसर क्या होगा? Naveen Chawla. Every vote count जो पुस्तक लिखी है वो नवीन चावला ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमोनियम क्लोराइड का घोल निम्न में से क्या है? तो बताइए क्या है? अम्लीय है, क्षारीय है, लवणीय है, इनमें से कोई नहीं। इंग्लिश के स्टूडेंट्स के लिए बता देती हूँ मैं। अम्लीय यानी कि एसिडिक, क्षारीय यानी कि बेसिक, लवणीय यानी कि उनके जो बीच का होता है न्यूट्रल। ओके, बताइए अब क्या है अमोनियम क्लोराइड का घोल?
तो इसका आंसर क्या होगा? अम्लीय है, ओके, अम्लीय है यानी कि एसिडिक है अमोनियम क्लोराइड। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु प्रदूषण का सूचक निम्न में से क्या है? तो इनमें से ना एक चीज ऐसी है जो वायु प्रदूषण की सूचना देती है, ठीक है, खुद ही नेचुरली। तो इनमें से वो कौन सी चीज है बताइए? कवक है, शैवाल है, लाइकेन है या रफलेशिया है? देखिए कवक को फंगी बोलते हैं, शैवाल को एल्गी बोलते हैं, लाइकेन को लाइकेन ही बोलते हैं और रफलेशिया को रफलेशिया ही बोलते हैं, ठीक है। इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स के बताया है मैंने। तो इसका आंसर क्या होगा? लाइकेन, ठीक है, लाइकेन वायु प्रदूषण की सूचना खुद ही दे देता है, ठीक है, अपने आप ही। नर्मदा का उद्गम स्थल क्या है? तो बताइए नर्मदा का उद्गम स्थल क्या है इनमें से? इंपॉर्टेंट है, सभी नदियों के उद्गम स्थल इंपॉर्टेंट होते हैं, आपको पता ही होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? अमरकंटक, ठीक है, नर्मदा का उद्गम स्थल क्या है? अमरकंटक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो कि नर्मदा में बीच में मैं आ रहा है और अमरकंटक में भी मैं आ रहा है, दूसरे नंबर पर नर्मदा में भी मैं है और अमरकंटक में भी मैं है। प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन है? तो सबसे पहले परमवीर चक्र किसने जीता था? आपको पता है, ये बहादुरी का पुरस्कार है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन है इनमें से? मेजर सोमनाथ शर्मा, ठीक है, मेजर सोमनाथ शर्मा है प्रथम परमवीर चक्र विजेता। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी? अब आपको पता है भारत की कई जगहों पर बड़ी बड़ी जनजातियां निवास करती है, मध्य प्रदेश में भी, तमिलनाडु साइड भी और पूर्वी साइड तो काफी सारी हैं। तो सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है उनमें से? तो इसका आंसर क्या होगा? गोंड, ठीक है, गोंड जो प्रजाति है वो सर्वाधिक सबसे बड़ी है जनजाति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो बताइए हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा है इनमें से? पहला समाचार पत्र नहीं पूछा है यहाँ पर, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र पूछा है। तो इसका आंसर होगा उदंत मार्तंड। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा है? उदंत मार्तंड है, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैंने आपको बोला है कई बार कि पहला जो भी हो वो इंपॉर्टेंट ही होता है। संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपको सभी याद रखने हैं, ठीक है। जल्द ही जब टॉपिक वाइज करेंगे स्टार्ट तो हर चीज पर आपके लिए क्विज होगा अलग से। तो इसका आंसर क्या होगा? तीन सौ तिरतालीस, ठीक है। जो तीन सौ तिरतालीस अनुच्छेद है उसमें भारत की राष्ट्रभाषा स्वीकार किया गया है किसको? हिंदी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले सूर्य किस राज्य में उगता है? तो भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में उगता है इनमें से बताइए?
तो इसका आंसर क्या होगा? अरुणाचल प्रदेश, ठीक है? अरुणाचल प्रदेश में सूर्य उगता है सबसे पहले। अरुणाचल प्रदेश में ना सूरज लगभग तीन बजे के आसपास ही उग जाता है, वहां पर लगभग तीन बजे के आसपास ही दिन निकल जाता है, ठीक है? प्रथम वित्त आयोग का गठन कब हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और बहुत ज्यादा सन पूछे जा रहे हैं आजकल, और HSSC जो हरियाणा के एग्जाम्स हैं उनमें तो कुछ ज्यादा ही सन पूछ रहे हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रथम वित्त आयोग का गठन हुआ उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी कि एल आई सी की स्थापना कब हुई? तो बताइए कब हुई थी? तो इसका आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ छप्पन में भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना हुई थी और ये सितंबर में हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल आई सी है ये भारतीय जीवन बीमा निगम, आपने कई बार सुना भी होगा। भारत की पहली जनगणना कब हुई? तो बताइए भारत की पहली जनगणना इनमें से कब हुई थी? आज मैंने क्वेश्चंस इस टाइप के डाले हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले ये हुआ, पहले वो हुआ, सबसे गहरा क्या है, सबसे बड़ा क्या है, स्टैटिक जीके के क्वेश्चन नहीं है और इंपॉर्टेंट होते ही आपको पता है। तो इसका आंसर क्या होगा? अठारह सौ बहत्तर। अठारह सौ बहत्तर में भारत की पहली जनगणना हुई थी। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे कि ये किसके काल में हुई थी, ठीक है, किसके काल में हुई थी, क्योंकि ये बात मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी। ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बताइए ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है? इनमें से आंसर दीजिए जल्दी से। तो इसका आंसर क्या होगा? वियना, ठीक है। ओपेक का मुख्यालय वियना में है और वियना कहाँ है? ऑस्ट्रिया में है, ठीक है। चलिए ओपेक की फुल फॉर्म बता देती हूँ मैं आपको। Organisation of petroleum exporting countries, यानी कि जो पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है ना, उनकी ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय है वियना में, ठीक है। वियना कहाँ है? ऑस्ट्रिया में है। प्लास्टिक मनी क्या है इनमें से? तो बताइए प्लास्टिक मनी क्या है इनमें से? क्वेश्चन इजी है, आपको पता ही होगा। चलिए इस पर टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मैं आपको आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर होगा क्रेडिट कार्ड, ठीक है। क्रेडिट कार्ड को प्लास्टिक मनी बोल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शार्क की स्थापना कब हुई? अब शार्क से रिलेटेड मैं आपको बता चुकी हूँ, शार्क का मुख्यालय कहाँ है, कौन कौन से देश इसमें सम्मिलित हैं, जो मैंने पहले जो क्विज कराई है, लगभग इससे पहले मैं आपको छह सात क्विज करा चुकी हूँ इंडियन जीके की, तो उसमें मैं आपको बता चुकी हूँ इसकी डिटेल। अब आपको बताना है इसकी स्थापना कब हुई थी। तो इसका आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ पिचासी, ठीक है, सन उन्नीस सौ पिचासी में शार्क की स्थापना हुई थी। और ये हुई कहाँ थी? तो ये ढाका में हुई थी, ठीक है, बांग्लादेश ढाका में। और इसका मुख्य लाभ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि कहाँ पर है, क्योंकि मैं आपको बता चुकी हूँ शार्क का मुख्यालय। बताइए कमेंट बॉक्स में, मुझे भी देखना है किस किस ने पहले की जो वीडियोस मैंने कराई है Previous Year Indian Gk की, वो किस किस ने ध्यान से देखी है, बताइए जल्दी से।
किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? आपको पता है सहायक नदी पेपर में कितनी ज्यादा पूछी जाती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बताइए क्या होगा इसका आंसर, किशन गंगा किसकी सहायक नदी है? तो इसका आंसर होगा झेलम, ठीक है, झेलम की सहायक नदी है किशन गंगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिए इनको, ठीक है। डेली डेली मैं आपके लिए अलग अलग क्वेश्चंस इसलिए लाती हूँ तो क्योंकि क्वेश्चंस की फॉर्म में चीजें याद हो जाती हैं, इसलिए इन्हें अच्छे से याद कर लिया कीजिए। और एक बार में याद ना हो तो अभी जैसे वीडियो देख ली, रात को सोते वक्त वीडियो को चलाया और बेशक से सिर्फ सुन लो इसको, ठीक है, वीडियो को सिर्फ सुन लिया करो रात को एक बार, इससे आपकी रिवीजन हो जाएगी और ये पक्के याद हो जाएंगे। जब आप बिल्कुल फ्री माइंड से लेटे हो ना, रेस्ट कर रहे हो, तब फोन को उल्टा करके रख दीजिए वीडियो चला के और सिर्फ सुन लीजिए, ठीक है। इससे आपका टाइम वेस्ट भी नहीं होगा, रेस्ट भी हो जाएगा और चीजें कानों में जाती भी रहेंगी और याद भी हो जाएंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र परियोजना कौन सी है? आप या ध्यान रखिएगा, ये फिर से प्रथम है तो ऑब्वियस इंपॉर्टेंट ही है। तो कौन सी है प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र परियोजना? तो इसका आंसर क्या होगा? शिव समुद्रम। प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र परियोजना शिव समुद्रम है। और ये कौन सी नदी पर बनाई गई है? तो ये कावेरी पर बनाई गई है। पूछा जा सकता है प्रथम जल विद्युत शक्ति परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो कावेरी पर बनाई गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अलमाटी बांध कौन सी नदी पर है? तो अलमाटी बांध कौन सी नदी पर है बताइए? तो इसका आंसर क्या होगा? कृष्णा नदी, ठीक है, कृष्णा नदी पर है अलमाटी बांध। याद रखिएगा अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर है। जितने बांध है वो इंपॉर्टेंट होते हैं, पेपर में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे गहरी खान कौन सी है? तो इनमें से भारत की सबसे गहरी खान कौन सी है? तो इसका आंसर क्या होगा? कोलार की खान। कोलार की खान भारत की सबसे गहरी खान है। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि कोलार की खान है कहाँ पर, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताइए कोलार की खान कहाँ पर है जो भारत की सबसे गहरी खान है, और ये किस चीज की खान है, बताइए जल्दी से डिटेल में, क्योंकि इस बारे में पहले जिक्र हो चुका है, पिछले अभी दो तीन क्विज पहले इस बारे में बातें हुई थी, मैंने आपको बताया था। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अब सभी जितनी भी पर्वतमाला है ना, सबकी ऊंची चोटी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है इसमें, इनमें से? तो इसका आंसर क्या होगा? पारसनाथ, ठीक है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी पारसनाथ है। देखिए मैं बोल रही हूँ आपको, अगर एक बार में चीजें याद ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है। जब भी आप रेस्ट करने के लिए लेटो बैठो आराम से आराम करो तो फोन में वीडियो को चला के फोन को उल्टा रख दिया करो आवाज तेज करके, या कोई काम कर रहे हो, ठीक है, उससे वो चीजें आपके कानों में जाती रहेगी और आपका क्विज भी सॉल्व होता रहेगा, आपको पता भी चलता रहेगा कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। आप एकदम से सोचेंगे कि इसका आंसर तो ये होना चाहिए और कुछ देर बाद आंसर आएगा तो आपको कंफर्म हो जाएगा, पक्का याद हो जाएगा, फिर वो दिमाग में घुस जाएगा, कभी नहीं निकलेगा। तो आप ऐसे कर लिया करो, इससे आपकी रिवीजन भी होती है और क्वेश्चंस भी अच्छे से रट जाएंगे।
पृथ्वी से सूर्य की दूरी सबसे कम होती है, तो पृथ्वी से सूर्य की दूरी सबसे कम किस दिन होती है इनमें से? तो इसका आंसर क्या होगा? तीन जनवरी, ठीक है। पृथ्वी से सूर्य की दूरी सबसे कम होती है तीन जनवरी को, और सबसे ज्यादा कब होती है? तो उसका आंसर होगा छह जुलाई, ठीक है। सबसे ज्यादा होती है छह जुलाई को, I think छह जुलाई को ही होती है। हम्म। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? अब यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा द्वीप नहीं पूछा है, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप पूछा है, क्योंकि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप तो ग्रीनलैंड है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है। विश्व का सबसे बड़ा नदी निर्मित द्वीप माजुली द्वीप है, ठीक है, जो भारत में ही है। और विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब है, ठीक है, सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब। देखिए अब यहाँ से आपको तीन, एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन लर्न हो गए, ठीक है। हर पांच वर्ष में धार्मिक सम्मेलन करने वाला शासक कौन था? तो एक ऐसा शासक था जो हर पांच वर्ष में धार्मिक सम्मेलन करता था। और मैं आपको हिंट भी देती थी हूँ, इसने कुंभ जो मेला था ना वो भी इस शासक ने स्टार्ट किया था, ठीक है, इन्होंने स्टार्ट किया था कुंभ मेला। तो आप समझ गए होंगे इसका आंसर क्या होगा, हर्षवर्धन, ठीक है। राजा हर्षवर्धन जो थे वो हर पांच वर्ष में धार्मिक सम्मेलन करते थे, और कुंभ मेला भी किसने स्टार्ट किया था? राजा हर्षवर्धन ने स्टार्ट किया था। ऐसा राजवंश कौन सा था जिसने हत्या करके सत्ता हासिल की और अंत भी उसका वैसा ही हुआ? यानी कि उस राजवंश की स्टार्टिंग जो हुई थी उसने हत्या करके अपना राजवंश स्टार्ट किया था और आखिरी में उस राजवंश की भी हत्या करके समाप्ति हो गई थी, ठीक है, दूसरा राजवंश आया था। तो क्या होगा इसका आंसर है बताइए? शुंग वंश, ठीक है, शुंग वंश ऐसा वंश था जिसका अंत वैसे ही हुआ था हत्या होने के बाद ही, और हत्या ही इसने की थी। नवरोज उत्सव किसने प्रारंभ किया? तो नवरोज उत्सव इसमें से किसने प्रारंभ किया था बताइए? का क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर क्या होगा? बलबन, ठीक है, नवरोज उत्सव बलबन ने प्रारंभ किया था। और बलबन की एक नीति थी, काफी फेमस रहती है, मैं आपको जब भी बलबन का नाम आता है बताती हूँ ताकि आपको याद हो जाए, लोह एवं रक्त की नीति, ठीक है, बलबन की नीति थी लोह एवं रक्त की नीति। और सिजदा और पैबोस जो प्रथा थी वो भी बलबन ने ही शुरू की थी, ठीक है। सारी की सारी चीजें याद होनी चाहिए आपको जो मैं बताती हूँ, इंपॉर्टेंट होती हैं। कनिष्क की राजधानी निम्न में से कौन सी थी? अब जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वंश है ना सबकी राजधानी पता होनी चाहिए आपको। इस पर एक स्पेशल क्विज भी लेके आएंगे। फिलहाल कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? पुरुषपुर थी, ठीक है, पुरुषपुर जिसे पेशावर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर रामचरितम के लेखक कौन थे? अब रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास थे, रामायण के लेखक वाल्मीकि थे, महाभारत के लेखक वेदव्यास थे, ठीक है, लेकिन उत्तर रामचरितम के लेखक कौन थे बताइए? तो इसका आंसर क्या होगा? भवभूति, ठीक है, उत्तर रामचरितम के लेखक भवभूति थे। कुछ स्टूडेंट्स गलती से इसको तुलसीदास मार्क कर सकते थे, इसलिए क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है, ठीक है, उत्तर रामचरितम के लेखक भवभूति। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल वंश का संस्थापक कौन था? तो चोल वंश का संस्थापक इनमें से कौन था बताइए?
चलिए आंसर मैं आपको बता रही हूँ, इसका आंसर क्या होगा? विजयालय, ठीक है। चोल वंश का संस्थापक विजयालय था। और ये जो मैंने ऊपर ऑप्शन में दंती दुर्ग दिया हुआ है ना, ये राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन सीपीओ में या सीजीएल में आई थिंक 2017 में पूछा गया था, ठीक है। कबीर की समाधि कहाँ पर है? आपको पता है कबीर कितने फेमस है, कबीर के दोहे वगैरह, कबीर जिन्होंने बीजक की रचना भी की थी, पेपर में पूछा जाता है बीजक की रचना किसने की थी, तो कबीर ने की थी। तो उनकी समाधि कहाँ पर है? मगहर में है, ठीक है। मगहर ये वाराणसी से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर है मगहर, ठीक है, वहीं पर कबीर की समाधि है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1946 में गठित कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे? तो 1946 में, एक तो यहाँ से आपको ये पॉइंट क्लियर हो रहा है कि कैबिनेट मिशन कब गठित हुई थी, कब आई थी, तो 1946 में आई थी, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब आपको ये बताना है कि इसके अध्यक्ष कौन थे, तो इसके अध्यक्ष थे सर जॉन पैथिक लॉरेंस, ठीक है, सर जॉन पैथिक लॉरेंस थे 1946 में गठित कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम किसने कहा? तो मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम इनमें से किसने कहा था, किसने किसको कौन सी पदवी दी, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी ने कहा था मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम। मुस्लिम लीग ने किस अधिवेशन में बांटो और छोड़ो का नारा दिया था? ठीक है, बांटो और छोड़ो का, डिवाइड एंड क्विट। तो कौन सी, कौन सा अधिवेशन था वो? तो इसका आंसर क्या होगा? कराची अधिवेशन, ठीक है, कराची अधिवेशन जो कि 1943 में हुआ था, मुस्लिम लीग ने नारा दिया था बांटो और छोड़ो का, ये भी याद रखिएगा। कराची अधिवेशन कब हुआ था? तो 1943 में हुआ था। किसने पाकिस्तान की मांग पर मुस्लिम लीग का समर्थन किया? यानी कि मुस्लिम लीग ने जब पाकिस्तान की मांग की थी ना, तो इन्होंने इनका समर्थन किया था, ठीक है, और तो और इन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा भी दे दिया था। तो इसका आंसर होगा सी राजगोपालाचारी, ठीक है, सी राजागोपालाचारी ने मुस्लिम लीग का समर्थन किया था पाकिस्तान की मांग पर, और 1942 में इन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा भी दे दिया था मुस्लिम लीग के समर्थन में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतिम मुगल सम्राट को किसने गिरफ्तार किया? अब अंतिम, अंतिम मुगल सम्राट कौन थे? बहादुर शाह जफर द्वितीय, बहादुर शाह द्वितीय भी बोल देते हैं उनको। तो उनको गिरफ्तार किसने किया था इनमें से? क्वेश्चन ये है और इम्पोर्टेंट है। तो बताइए अंतिम मुगल सम्राट को किसने गिरफ्तार किया था इनमें से? तो इसका आंसर क्या होगा? हडसन। जो हडसन थे उन्होंने अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय को गिरफ्तार किया था। अंतिम मुगल सम्राट का नाम भी याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना किसने नेपोलियन की एल्वा पेरिस यात्रा से की? कई बार इसको नेपोलियन की पेरिस यात्रा भी बोल देते हैं, कई बार एल्वा पेरिस यात्रा भी बोल देते हैं, ठीक है, सेम बात है। तो किसने की थी तुलना गांधी जी के नमक सत्याग्रह की? तो इसका आंसर क्या होगा?
सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की पेरिस एल्वा यात्रा से की थी। किस अनुसूची में न्यायाधीश, राज्यपाल व राष्ट्रपति आदि के वेतन भत्ते का जिक्र है? यानी कि वेतन भत्तों के बारे में दिया गया है। आपको पता है अनुसूचियों सारी इंपॉर्टेंट है और आपको जितनी भी अनुसूची है ना सबके टॉपिक्स याद होने चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? दूसरी, ठीक है, जो दूसरी अनुसूची है ना उसमें न्यायाधीश, राज्यपाल, राष्ट्रपति आदि जो है उनके वेतन भत्तों की बात की गई है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा भंग कर सकता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल। ये आर्टिकल पेपर में कई बार तो पूछा जा चुका है और फिर भी जरूर पूछा जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? पिचासी, ठीक है, अनुच्छेद पिचासी के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है राष्ट्रपति, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद कर लीजिए बिल्कुल अच्छे से। सेबी की स्थापना कब हुई? तो बताइए सेबी की स्थापना कब हुई? आपको देख के ही लग रहा होगा आज के क्वेश्चंस कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है सारे के सारे। तो इसका आंसर क्या होगा? सेबी की स्थापना कब हुई थी बताइए जल्दी से। चलिए टाइम अप होता है, आंसर मैं आपको बता रही हूँ। इसका आंसर क्या होगा? सेबी की स्थापना हुई थी 1988 में, सन 1988 में, ठीक है। वो बात अलग है कि इसको जो मान्यता मिली थी वो बाद में मिली थी। नागिन झील किस राज्य में है? तो नागिन झील किस राज्य में है? जम्मू कश्मीर, ठीक है। नागिन झील जम्मू कश्मीर राज्य में है। ये जो नागों से रिलेटेड ज्यादातर जो झील है ना वो जम्मू कश्मीर में ही मिलेगी। एक शेषनाग झील है वो भी जम्मू कश्मीर में ही है, ठीक है। तो जब भी मैं आपको बता रही हूँ ये फैक्ट है, ज्यादातर जो नागिन नाग वगैरह से रिलेटेड झील है ना वो जम्मू कश्मीर में ही है, ठीक है। अगर आपको नहीं भी आता हो ना तो नाग वगैरह से रिलेटेड जो भी झील आ जाए ना आप जम्मू कश्मीर मार्क कर सकते हैं। सिंधु नदी द्वारा किस दर्रे का निर्माण होता है? तो बताइए सिंधु नदी द्वारा किस दर्रे का निर्माण होता है? आपको पता है सिंधु कितनी इंपॉर्टेंट नदी है, तो उससे रिलेटेड दर्रे तो इंपॉर्टेंट होंगे ही, और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दर्रे वैसे भी आपको पता होना चाहिए कौन सा कहाँ पर है। तो सिंधु नदी द्वारा किस दर्रे का निर्माण होता है? तो इसका आंसर क्या होगा? जोजिला, ठीक है। सिंधु नदी द्वारा जोजिला दर्रे का निर्माण होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रख लीजिए इसको बिल्कुल अच्छे से। देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो देश का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? इसका आंसर तो आप सभी को पता ही होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? विशाखापट्टनम, ठीक है। देश का सबसे गहरा बंदरगाह है विशाखापट्टनम। तो चलिए आज की हमारी इंपॉर्टेंट क्विज यहीं पर समाप्त होती है। सभी स्टूडेंट्स जल्दी से अपना स्कोर टाइप करके जाएंगे, ठीक है। जिस जिसने भी वीडियो देखी है सभी स्टूडेंट्स अपना स्कोर टाइप करके जाएंगे और ये भी बता के जाएंगे कि क्वेश्चंस कैसे लगे, ठीक है। वीडियो आपको कैसी लगी बताएंगे सभी स्टूडेंट्स। और हाँ, डेली रात को लाइव चैट क्विज होता है 10 बजे, तो अगर जिसको लाइव चैट में आंसर्स देने हैं, अपना एनालिसिस करना है या कोई डाउट भी पूछना है, ठीक है, उस टाइम पर मैं भी अवेलेबल होती हूँ, लाइव आपके आंसर्स देती हूँ, ठीक है, लाइव चैट में। तो जिसको कोई डाउट पूछना हो आप क्विज में आ सकते हैं। डेली रात को 10 बजे क्विज होता है।
तो उसे अटेंड किया कीजिए। और I hope सबने अपना स्कोर टाइप कर दीजिए होगा। जितना हो सके प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितना हो सके अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दिया कीजिए, ठीक है। और हाँ, जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, वरना आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। और हाँ, इससे पहले भी मैंने प्रीवियस ईयर क्विज की बहुत सारी सीरीज डाल चुकी हूँ मैं, तो इंडियन जीके की आपको सीरीज प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। इससे पहले मैं लगभग सात आठ वीडियोस और डाल चुकी हूँ फिफ्टी प्लस क्वेश्चंस की, तो उनको भी देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में जाके, ठीक है। और जो हरियाणा की तैयारी कर रहे हैं ना, उनके लिए तो मैंने हरियाणा जीके की लगभग दस ग्यारह वीडियोस डाल चुकी हूँ मैं प्रीवियस ईयर क्विज की। आपको पता है पुराने साल के जो पेपर में क्वेश्चन आते हैं वो बार बार पूछे जाते हैं। और अगर आपको और किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी मुझे आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और हाँ, दस बजे लाइव टेस्ट अटेंड करना मत भूलिएगा HSSC के स्टूडेंट्स। Thank you.